हाय गाइस, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो फ्रेंड्स, आज फिर से लेकर आई हूँ एक नया और अमेजिंग आइडिया। तो फ्रेंड्स, जो कुर्ती मैंने पहन रखी है आप इसको देख सकते हो, बिल्कुल ही टाइट हो गई है ये। ऊपर तो इसके यहाँ तो यहाँ से यहाँ तक तो मार्जिन है, इसमें एक इंच के लगभग मार्जिन है, लेकिन बिल्कुल यहाँ पर आके मार्जिन इसका बिल्कुल खत्म हो गया है, बिल्कुल भी मार्जिन नहीं है। मैं आपको दिखाऊंगी जूम करके कुर्ती में। तो इसको हम किस तरीके से सही कर सकते हैं गाइज? ऐसा होता है, बहुत सारी कुर्ती ऐसी होती है जिनको हम फेंकना नहीं चाहते हैं और यूज करना चाहते हैं। कई कुर्तियां तो हमारी हैवी कुर्ती होती है, कुछ कुर्तियां हमारी ऐसी होती है जो नॉर्मल होती है, सिंपल कपड़े की होती है, उनको भी हम और पहनना चाहते हैं। उनके डिजाइन, कपड़ा, उसका लुक, उसका कलर हमको जो पसंद होता है तो उनको हम फेंकना नहीं चाहते हैं। और कमेंट भी आया था मेरे पास कि कुर्ती टाइट हो गई है तो उसका हम क्या यूज कर सकते हैं। तो एक तो मैंने बताया था कि आप इस तरीके से बैग बना सकते हो, क्योंकि वो कुर्ती मेरी साइड में से यहाँ से फट गई थी। तो फटी हुई कुर्ती को जो मैंने बैग बनाया था, अगर आपकी कुर्ती फट गई है तो भी उसको पहनने के लायक आप बना सकते हो, बैग बना सकते हो, दूसरी चीजें बना सकते हो, लेकिन पहनने के लायक भी उसको वापस बना सकते हो। तो आज मैं वही टिप्स आपके साथ शेयर करूंगी कि अगर इस तरीके से कुर्ती टाइट हो जाती है और मार्जिन बिल्कुल भी नहीं है और आपकी पसंदीदा कुर्ती है, मतलब देखिए ये कुर्ती जो है इसका कलर और इसका कपड़ा इतना अच्छा है जो वीडियो में नहीं कैच हो रहा है, तो मेरे को बहुत पसंद है। अभी इसको मैं फेंकना नहीं चाहती हूँ और पहनना चाहती हूँ। तो इसको किस तरीके से हम पहनने के लायक बना सकते हैं, तो चलिए फिर देरी ना करते हुए आगे वीडियो को शुरू करते हैं।
गाइज आप देख सकते हो साइड में यहाँ से नीचे से चौक के पास में से देखिए जहाँ से ओपन है वहाँ पर आ, कितना कम कपड़ा है। ये देखिए शायद वीडियो में आपको अच्छे से दिख पा रहा हो। नीचे से ये देखिए बिल्कुल एंड में आके यहाँ पर सिलाई नीचे आ रही है इस तरीके से। तो इसको हम कैसे यूज कर सकते हैं वही तरीका आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी। सबसे पहले देखिए ऊपर से जो शोल्डर है उसको यहाँ से हाफ बिल्कुल सेंटर में ऐसे मार्क लगा लेंगे और दूसरी साइड भी बिल्कुल सेंटर में ऐसे मार्क लगा लेंगे। अब नीचे की साइड इसको बिल्कुल सीधा करेंगे इस निशान को, इस तरीके से इंची टेप को रख लेंगे और फिर यहाँ पर इस तरीके से मार्किंग कर लेंगे। सेम हमें दूसरी तरफ भी जो है इसको लाइन को ड्रॉ कर लेना बिल्कुल सीधे सीधे। और अब जहाँ पर हमने मार्किंग की है वहाँ से हम इसकी कटिंग कर लेंगे। गाइज कटिंग करते टाइम एक चीज़ का ध्यान रखना है कि टेढ़ी मेढ़ी कटिंग नहीं करनी है, नहीं तो बाद में फिर झोल आएगा। तो कटिंग एकदम सीधी सीधी करनी है। बिल्कुल मैं आपको स्लो करके वीडियो फिर बताऊंगी एक एक चीज़ स्टेप बाय स्टेप, ताकि आपको कहीं पर भी दिक्कत ना हो। तो आप जितना इसको लूज करना चाहते हो बीच में से उतनी चौड़ी पट्टी अब दूसरे कलर की लेंगे। तो मैंने ये जो पट्टी ली है ये साढ़े तीन इंच चौड़ी ली है और ये पट्टी हमें चार चाहिएगी। जितनी आपकी कुर्ती की लंबाई है उतनी लंबी लेना और फिर नीचे से एक तरफ से उसको इस तरीके से डबल फोल्ड करके यहाँ पर सिलाई लगा लेना। तो मैंने चारों में सिलाई लगा ली है। अब देखिए एक सेम कुर्ती के कलर की पट्टी लेंगे।
इस तरीके से साढ़े तीन इंच चौड़ी काले वाली कट पट्टी है और तीन इंच चौड़ी है रेड वाली, मतलब लाल वाली पट्टी है। तो अब हमें क्या करना है, जो ये रेड कलर की पट्टी है इसको इस तरीके से मैंने देखिए एक को लेकर फोर फोल्ड कर लिया है कुछ इस तरीके से। अब ये बंद पार्ट है इधर की साइड, तो इसको ओपन कर लेंगे और यहाँ पर तीन इंच पे मार्क करेंगे। तीन बाय तीन इंच के ये पीस कट कर लेंगे कुछ इस तरीके से। लास्ट में ये पीस ज़्यादा हो गया है, इसको सीधा करके देखेंगे तो इसको देखिए एक्स्ट्रा को ऐसे कट करके निकाल देंगे। तो इसी तरीके से हमें जो है सारी पट्टियाँ कट कर लेनी है और तीन बाई तीन इंच के पीस बना लेंगे। तो मैंने बना लिए है तीन बाई तीन इंच के पीस। अब देखिए हमें एक पट्टी लेनी है ब्लैक कलर की और इसको देखिए इस तरीके से जो सीधी साइड है वो ऊपर करेंगे और अब इसको देखिए इस तरीके से हम शेप देंगे, ऐसे फोल्ड करेंगे और ट्रायंगल शेप देकर इसको इस तरीके से रखेंगे यहाँ पर अच्छे से सेट करके। और अब हम इसको आधा इंच सिलाई मार्जिन छोड़ते हुए जो है सील लेंगे इस तरीके से और दूसरा ट्रायंगल शेप देकर इस पीस को बिल्कुल जस्ट इसके पास में रखेंगे कुछ इस तरीके से और इस तरीके से सील लेंगे। वन बाय वन इसी तरीके से जो है हमें एक साइड ये रेड कलर के पीस ऐसे ही लगा लेने हैं। जिस कलर की आपकी कुर्ती है उस कलर के आपको ये पीस लेने हैं। ज़रूरी नहीं है कि सेम कपड़ा मिले, मेरे भी उन्नीस बीस कलर जो है चेंज है। और इसी तरीके से जो है सारे पीस लगा लेंगे। और नीचे वाला जो कपड़ा है वो आप अपनी कुर्ती में कोई भी जो है कलर की बूटी है या फिर कुछ भी है दूसरा कलर, अगर दूसरा कलर नहीं भी है तो भी आप कलर कॉम्बिनेशन खुद सेट कर सकते हो अगर एक कलर की कुर्ती है तो। इस तरीके से जो है आप डिज़ाइन बना सकते हो। अब दूसरी साइड रखेंगे और इस तरीके से जो है हम डिज़ाइन बनाएंगे इसमें। ये देखिए इस तरीके से डिज़ाइन बनती हुई आ रही है इसमें। और सारे पीस दूसरी साइड भी ऐसे ही ज्वाइंट कर लेंगे। देखिए तो सारे पीस मैंने ज्वाइंट कर लिए हैं इसमें। और एक्स्ट्रा साइड में जो भी कपड़ा होगा उसको कट करके निकाल देंगे। साइड में ज़्यादा टेढ़ा मेढ़ा कपड़ा हम नहीं छोड़ेंगे इसमें। तो इस तरीके की मैंने दो पट्टियाँ तैयार कर ली है। ये देखिए अब आ, आ, मेरे पास मोती हैं कुछ गोल्डन कलर के हैं ये वाले, तो ये देखिए आप चाहो तो इसमें गोल्डन मोती यूज कर सकते हो, लेकिन मेरे पास ये रेड कलर के थे तो मैं इन्हीं को यूज करूँगी इसमें। तो मैं आपको बताती हूँ अब हमें मोती कहाँ पर अटैच करना है। तो मैंने सुई में फोर फोल्ड करके धागा ले लिया है और नीचे से लॉक कर लिया है। और अब देखिए नीचे की साइड से हमें इस तरीके से इसमें एक साइड के किनोर के ऊपर ऐसे सुई को ऊपर निकालना है। और अब इसके अंदर हम मोती डाल लेंगे। आप इसमें गोल्डन मोती भी यूज कर सकते हो। मोती आपके पास नहीं है तो आप इसको ऐसे ही सेट करके यहाँ पर सील सकते हो। अब दूसरी साइड इस सुई को नीचे ऐसे लेकर जाएंगे और सेम तरीके से देखिए हमें सबको जो है ऐसे ही अटैच कर लेना है यहाँ पर। मोती नहीं है तो आप ऐसे ही इनको अटैच कर लेना। तो देखिए मैंने सभी को ऐसे अटैच करके रेडी कर लिया है। अब देखिए कुर्ती को इस तरीके से यहाँ से शोल्डर के ऊपर से ऐसे थोड़ा सा ओपन कर देंगे और इस तरीके से जो है इस पार्ट को ऐसे रख लेंगे फोल्ड करके। और अब जो पट्टी हमने तैयार करी है उस पट्टी को इसके ऊपर इस तरीके से रखेंगे। उल्टी साइड जो है इसके ऊपर की तरफ करेंगे पट्टी की, और सीधी साइड नीचे की तरफ करके इसके ऊपर ऐसे रख देंगे अच्छे से जमा कर, और यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। और अब देखिए इसको हम दूसरी साइड से अटैच करेंगे तो इसको इस तरीके से सीधा करेंगे पट्टी को और दूसरी साइड वाला पार्ट इसके ऊपर रखेंगे इस तरीके से, और यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। आधा इंच सिलाई मार्जिन में छोड़ते हुए फिर यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। जो पहले से सिलाई लगा लगा रखी है उसी के ऊपर से आप सिलाई लगा सकते हो। अब देखिए इसको सीधा करेंगे, सिलाई मार्जिन को कुछ इस तरीके से फैलाएंगे और यहाँ पर हमें इसके प्रेस स्टिच कर लेंगे इस तरीके से। और इससे क्या होगा, इसमें फिनिशिंग अच्छी आएगी और जो है नीचे से जो है वो पट्टी जो सिलाई मार्जिन की है वो इधर उधर झोल नहीं खाएगी। तो इसके लिए हमें इसको टॉप स्टिच कर लेना है यहाँ पर। ये देखिए इस तरीके से दूसरी साइड भी कर लेंगे। तो दोनों साइड से हम इसको इस तरीके से जमा लेंगे। तो इससे क्या होगा, फिनिशिंग अच्छी आएगी। तो फ्रेंड्स जो सबसे आसान तरीका वो मैंने आपके साथ शेयर किया है, आप इसको किसी भी तरीके की डिज़ाइन दे सकते हो। ये प्लेन कुर्ती थी इसीलिए मैंने जो है इसमें प्लेन कपड़ा यूज किया है। अगर आपकी कुर्ती वर्क वाली है तो उसको अलग तरीके से आप रेडी कर सकते हो। सेम तरीके से दूसरी साइड भी पार्ट को हम अटैच कर लेंगे, दूसरी पट्टी को, और अब इसको उलट लेंगे। पीछे वाली साइड साइड में बताऊंगी कैसे हमें लगानी है पट्टी। तो पीछे वाली साइड आप चाहो तो डिजाइन बना सकते हो, आप नहीं डालना चाहते हो तो नहीं भी डालकर जो है प्लेन पट्टी इसमें यूज कर सकते हो। आप देखिए इसको सेम तरीके से ऐसे फैलाएंगे और इसके ऊपर मैंने ब्लैक पट्टी रख दी, यहाँ पर सिलाई लगाएंगे और इसको हम सीधी कर लेंगे। दूसरी साइड भी इसको इस तरीके से देखिए सील कर यहाँ पर अटैच कर लेंगे। यहाँ पर भी ऐसे ही अटैच करेंगे। तो देखिए दोनों साइड मैंने पट्टी अटैच कर ली है इसमें। अब शोल्डर के ऊपर सिलाई लगा लेंगे।
तो गाइज आप देख सकते हो इसका डिजाइन बनाने के बाद मुझे ऐसा लगता है पहले से ज्यादा अच्छा लग रहा है। आप कमेंट करके जरूर बताना आपको ये डिजाइन अच्छा लग रहा है या फिर प्लेन अच्छी लग रही थी। तो इस तरीके से देखिए आप इसमें कितनी लूज हो गई है आप देख सकते हो। ये यहाँ से ये देखिए, और ऊपर से तो मार्जिन था, मैंने सिलाई अंदर से बिल्कुल भी नहीं खोली है इसमें, ऊपर से मार्जिन था इसमें, ऊपर से तो लूज और भी कर सकते थे, लेकिन यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं था इसमें मार्जिन, तो यहाँ से दिक्कत थी। तो अब देखिए कितना लूज हो गया है इस तरीके से।
तो आप भी अपनी पसंदीदा कुर्ती को इसी तरीके से जो है वापस से यूज कर सकते हो। टाइट हो गई हो उसको इस तरीके से यूज कर सकते हो। मैं उम्मीद करती हूँ ये आइडिया आपको जरूर पसंद आया होगा। तो आइडिया पसंद आया हो तो कमेंट करके मुझे जरूर बताना। और गाइज अगर आपकी कुर्ती का गला गोल है तो उसमें आप अलग डिजाइन बना सकते हो, वो इससे भी ज्यादा खूबसूरत लगेगा। तो आप कमेंट करके बताना कि गोल गले की कुर्ती का भी अगर मुझे यूज करने का तरीका बताना है तो वो भी आप मुझे कमेंट करेंगे तो मैं जरूर बताऊंगी। गाइज अगर आपका ब्लाउज टाइट हो गया है या फिर जैसे पहले हाइट कम होती थी ब्लाउज की, अभी थोड़ी सी हाइट ज्यादा पहनते हैं, दो इंच का डिफरेंस कम से कम हो गया है, अभी थोड़ी सी हाइट ज्यादा करके साइड में कट वगैरह लगवा लेते हैं। तो अगर आप इस तरीके के ब्लाउज अभी पहनना पसंद करते हो और पुराना ब्लाउज है आपका जिसकी हाइट कम है, चौदह इंच है, तेरह इंच है, तो आप उसको किस तरीके से उसकी हाइट बढ़ा सकते हो आप अपने ब्लाउज को बिना खराब किए हुए। बहुत बार ऐसा होता है गाइस कि ब्लाउज हमें बहुत पसंद होता है, जैसे कुर्ती पसंद होती है, ब्लाउज पसंद होता है, तो उसको हम फेंकना नहीं चाहते हैं, उसको वापस से यूज करना चाहते हैं, उसी को हम पहनना चाहते हैं, लेकिन क्या करें, हाइट कम लगती है या फिर टाइट हो गया है, मार्जिन भी नहीं है। तो आप कमेंट करेंगे तो मैं जरूर इसके ऊपर भी वीडियो जरूर बनाऊंगी। तो फ्रेंड्स बताइए आज का आइडिया आपको कैसा लगा है। तो मिलते हैं नेक्स्ट आइडिया में, तब तक के लिए आप सब लोग खुश रहिए, मस्त रहिए, बाय।